Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम इस वीडियो में फरवरी में बेल वाली सब्जियाँ कौन कौन सी मुख्य हैं उनके बारे में बात करेंगे कि फरवरी में हम कौन कौन सी बेल वाली सब्जी लगा सकते हैं। उसमें सबसे पहला नाम है कद्दू। कद्दू को सीड से उगाया जाता है और कद्दू जो है ये बेल वाली एक प्रकार की सब्जी है। इसका फल बड़े ही बड़े आकार का होता है और इसको सब्जी इसकी बड़ी स्वादिष्ट बनती है। इसको लगाने के लिए हमें बलुई मिट्टी की ज़रूरत होती है, रेतीली मिट्टी होनी चाहिए और इसको जैसी जगह लगाएँ जहाँ पर कि धूप इसको दिन भर की मिले। और इसकी बेल बहुत लंबी जाती है, लगभग बीस तीस मीटर तक। इसको अगर आप छत पर लगा रहे हैं तो कम से कम बीस इंच का पॉट इसके लिए रिक्वायर्ड होता है। उसके बाद नंबर दो पर है ये तुरई। तुरई दो प्रकार की होती है, एक खुरदरी वाली तुरई जिसमें लाइनिंग होती है, एक ये चिकनी, इसको हम लोगों के यहाँ पूरब में नेनुआ भी बोला जाता है। ये भी बेल वाली एक तरह की सब सब्जी होती है। इसको भी हम फरवरी में इसको सीड से लगा देंगे। इसके ब्लैक कलर के सीड होते हैं। इसका जमाव बहुत ही अच्छा होता है। इसके लिए भी आप रेतीली मिट्टी, दोमट मिट्टी इसको ज़्यादा उपयुक्त होती है। और इसकी भी बेल बहुत लंबी बीस तीस मीटर तक जाती है। इसको चढ़ने की जगह होनी चाहिए जिससे कि ये ऊपर जाकर जितना ही ऊपर चढ़ती उतना ही फलती है। दिन भर की धूप इसके लिए बहुत ही ज़रूरी होती है, तभी इसमें अच्छी फलत होती है। नंबर तीन है लोबिया। लोबिया को हम लोगों के यहाँ बोड़ा भी बोलते हैं। ये लंबी लंबी देखिए इसकी फलियाँ होती हैं और यह भी बेलदार सब्जी होती है। इसको भी आप दोमट मिट्टी में लगाइए और जो है इसकी भी बेल काफ़ी लंबी जाती है, कम से कम पाँच छः मीटर की बेल ये काफ़ी फैलती है। इसको भी दिन भर की धूप रिक्वायर्ड होती है और इसमें नमी, इन सब में नमी बनाए रखें और इसको चढ़ने के ऊपर चढ़ाने की जगह झाल या उसको लगा के इसको चढ़ने की जगह इसकी बना के रखें।
बोड़ा की ये जो है, इसकी दाल भी बनाई, इसके सीड को भी उपयोग में लाया जाता है, जब ये पक जाता है तो दाल को भी यूज़ किया जाता है दाल के रूप में बोड़ा को। बोड़ा बहुत अच्छी सब्ज़ी होती है। उसके बाद नंबर है लौकी। लौकी भी गर्मी के लिए बहुत प्रिय सब्ज़ी होती है। इसके भी सीड बहुत कड़े होते हैं, इनको पानी में भिगो के ही लगाना चाहिए और फरवरी में लगा देंगे तो गर्मी तक इसमें बहुत अच्छी फलत होती है। ये भी बेलदार सब्ज़ी है, इसकी भी बेल बहुत ऊंचाई तक 20-30 मीटर तक जाती है। जितना ही इसको चढ़ने की जगह मिलती है, अगर ये किसी लंबे पेड़ वेड़ के किनारे लगा, लगी होती है तो एकदम पेड़ की चोटी तक इसकी बेल पहुँच जाती है। और बेल ठंडी के लिए बहुत ही लाभदायक सब्ज़ी होती है ये लौकी। और लौकी को भी आप बलुई मिट्टी में ही लगाएँ, दिन भर की धूप इसको मिलेगी और जितने भी इसको चढ़ने की जगह उतनी अच्छी फलत होगी। उसके बाद है करेला। करेला भी गर्मी के लिए बहुत ही अच्छी सब्ज़ी, एक पित्तनाशक सब्ज़ी होती है। इसकी भी सीड जो है थोड़ा कठोर होते हैं, उनको भी आप पानी में चौबीस घंटे डुबो कर ही लगाएँ और दोमट मिट्टी में इसके लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी होती है और इसकी भी बेल काफ़ी फैलती है। इसको भी आप फैलने के लिए इसके जालनुमा को चढ़ने के लिए ज़रूर बनाएँ, जितना ही बेल फैलेगी उतनी ही इसमें फलत अच्छी होगी। करेला गर्मी का बहुत ही अच्छी सब्ज़ी होती है शुगर वालों के लिए और जितने भी कई बीमारियों, पित्त वालों के लिए ये बहुत ही लाभदायक सब्ज़ी होती है और इसको जितने ही धूप मिलेगी उतनी ही बढ़िया इसमें फलत होगी। करेला बहुत अच्छी सब्ज़ी होती है। उसके बाद है खीरा। खीरा भी जिसे कुकुम्बर कहते हैं इंग्लिश में, यह भी सीड, इसके सीड छोटे और पतले आकार के होते हैं। इनको भी आप दोमट मिट्टी, बलुई मिट्टी में लगाएँगे तो ये बहुत अच्छी ग्रो होती है और इसकी भी बेल काफ़ी फैलती है। इसको भी जितने भी अगर आप चढ़ा दें, चढ़ने की जगह बनाएँगे बेल को चढ़ा देंगे ऊपर तो इसमें बहुत अच्छी फलत होती है। और खीरा तो गर्मी में डिहाइड्रेशन से बचाता है, जहाँ आपको पानी ना मिले आप एक खीरा खरीद के खा लीजिए, आपको समझ लीजिए आपने एक गिलास पानी पी लिया। और खीरा बहुत ही इसमें बहुत लाभदायक विटामिन्स मिनरल्स पाए जाते हैं। खीरा सलाद में हर चीज़ में उपयुक्त तो होता है, सलाद में इसका मेन रोल होता है। इसको भी दिन भर की धूप ज़रूरी होती है।
उसके बाद है खरबूजा। खरबूजा फल होता है, इसको सब्ज़ी लेकिन बेल से ये भी उगता है। इसके भी बीज बहुत पतले और छोटे आकार के होते हैं। ये तो अगर प्योर बालू में लगाया जाए तो भी खरबूजा बहुत अच्छा उगता है। ये भी बेलदार हो, इसकी भी बेल होती है, बेल में ही इसके फल लगते हैं। और खरबूजा पकने के बाद बहुत ही स्वादिष्ट गर्मी का एक फल होता है। इसको जो है बड़े और बच्चे सब बहुत पसंद करते हैं। और खरबूजा को भी फैलने के लिए काफ़ी जगह होनी चाहिए, धूप दिन भर की लगनी चाहिए, पानी पर्याप्त मात्रा में मिले तभी इसमें अच्छी फलत होगी। उसके बाद है तरबूज, जिसे मैक्स अरे वाटरमेलन भी कहते हैं। इसका बीज काले रंग का होता है। ये रेतीली मिट्टी में अक्सर नदियों के किनारे बोया जाता है और इसकी बे बेल काफ़ी फैलती है और ये ज़मीन में ही लगाया जाता है क्योंकि इसके फल इतने भारी होते हैं कि इनको लटक के फल नहीं इनमें हो पाएँगे, सारे फल नीचे गिर जाएँगे, इसलिए इसको ज़मीन में ही फैला के लगाया जाता है। बेल इसकी फैलती है और इसको भी दिन भर की धूप मिले, पानी पर्याप्त मात्रा में मिले, नमी, ये गर्मी का बहुत ही अच्छा फल होता है, इसको ज़रूर लगाएँ।